दर्शुक और नमस्कार MNS News Live में आप सभी का स्वागत है बॉलिवूट को बॉकला है पाकिस्तान का जवाब इंडियन एर फोर्स पाइलेट अभी नंदन पर बनाएगा कॉमेडी मुवी खबरों की माने तो पाकिस्तान इंडियन एर फोर्स विंग कमांडर अभी नंदन वर्दमान पर एक कॉमेडी फिल्म बनानी के तयारी में है ये फिल्म साल 2020 में रिलिस की जाएगी फिल्म में बाला कोट स्ट्राइक के साथ ही वे इंडियन एरफोर्स विंग कमांडर अभिनंदन वर्दमान के घटना करम को भी शामिल करेंगे अब ही इस पर पाकिस्तान भी एक फिल्म बनानी की तैयारी में है साहो ने जीता दर्शकों का देल प्रभास के फिल्म को बताया मास्टर पीस बाव बली स्टार प्रभास की मल्टी स्टारर फिल्म साहो रिलीज हो चुकी है एक्षेंस से भरपूर साहो को दुनिया भर से पॉजिटिव रिव्यू मिल रहे है सुजीत की निर्देशन में बनी फिल्म साहो देखनी के बाद दर्शक इसे माइंड ब्लोविंग बता रहे है जोय फेक्टर के ट्रेलर लॉंच पर सोनब कपूर के अंदास को देख खुली रह गई सबकी आखे सोनब कपूर और दलकीर सल्मान ने भी इवेंट के दोरान अपनी लुक में हर किसी का दयान अपनी दरफ खीचा जहां एक दरफ सोनब कपूर इवेंट में रेड कलर की लॉंग गाउन में पहुची वही दलकीर सल्मान ब्लू कलर के कोट पैंट में पहुचे टॉप 10 में कौन बनेगा करुपती की एंट्री अमिता पच्चिन की टीवी क्वीज गेम शो कौन बनेगा करुपती की हर सीजन को अच्छी सा फलता मिली है शो के 10 सक्सेसफूल सीजन आ चुके है अब 11 सीजन को भी काफी पसंद किया जा रहा है शोपल हफते में ही टॉप 10 की लिस्ट में शामिल हो गया है MNS न्यूज लाइब की खबरे देखने की लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS इंदिया आप डाउनलोड कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दन्यवाद